सो फ्रेंड्स, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आया है। GST काउंसिल जो आने वाला 9 सितंबर का जो मीटिंग है उसमें जेडीए यानी जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट और उसके रिगार्डिंग जो टीडीआर है, ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट, उसके रिगार्डिंग डिस्कशन करने वाला है कि उसको किस तरह से whether it is taxable और नॉट, अगर टैक्सेबल है तो कोई अल्टरनेट मैकेनिज्म उसका टैक्सेबिलिटी का लाया जा सकता है क्या। तो यहाँ पर फ्रेंड्स प्लीज नोट करिएगा, ये न्यूज़ है but it can be of great use to the real estate sector. और उसके रिगार्डिंग अगर आप रियल एस्टेट प्लेयर हो तो इमीडिएटली सब काम छोड़ के आप पहले जो भी आपका एसोसिएशन है, या तो स्टेट लेवल का या तो नेशनल लेवल का, वहाँ पर एक इमीडिएटली एट द अर्लीस्ट आपका मीटिंग कन्वे कराइएगा। बिकॉज अगर GST काउंसिल इस इशू को 9 सितंबर को डिस्कस करने वाला है, it is very highly recommended अगर आपके राइट नाउ जेडीए रिलेटेड कुछ इशू रहेंगे तो वो इमीडिएटली GST काउंसिल के सामने अपने रखने चाहिए। यहाँ पर प्लीज नोट करिएगा, GST काउंसिल की जो मीटिंग है, जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स इसमें कंसिडर या डिस्कशन का पार्ट होने वाले हैं, उसमें गोवा के जो चीफ मिनिस्टर है प्रमोद सावंत सर वो है, एज वेल एज महाराष्ट्र के फाइनेंस मिनिस्टर है वो भी पार्ट रहने वाले हैं, उत्तर प्रदेश के भी फाइनेंस मिनिस्टर उसमें पार्ट में रहने वाले हैं। तो जितना पॉसिबल है उतना जो भी एसोसिएशन है रियल एस्टेट के, उन्होंने ये रिस्पेक्टिव जो भी चीफ मिनिस्टर है as well as finance minister है, जो पार्ट है GST काउंसिल के मीटिंग का, जीओएम का, उनके सामने अपने ग्रीवियंसेस, उनके सामने जेडीए रिलेटेड जो उनकी रिप्रेजेंटेशंस है वो इमीडिएटली पुट करने चाहिए। यहाँ पर अगर एज अ प्रोफेशनल अगर आप मुझे पूछोगे कि कौन से क्रिटिकल इश्यूज है, तो यहाँ पर प्लीज नोट करिएगा, सबसे जो ज़्यादा बड़ा मोस्ट टीदिंग चैलेंजिंग इशू है 17, 18 और 18, 19, ये जो पहले 2 साल थे जब GST का रेट 12% हुआ करता था और इनपुट टैक्स क्रेडिट का बेनिफिट टैक्स पेयर को यानी रियल एस्टेट डेवलपर को मिलता था। 1 अप्रैल 19 के बाद में आप सबको पता है गवर्नमेंट ने नया स्कीम लाया 5% का, लेकिन वो नए स्कीम लाने के साथ गवर्नमेंट ने एक एग्जम्पशन भी इंट्रोड्यूस किया। 1 अप्रैल 2019 से वो एग्जम्पशन अवेलेबल था। वहाँ पर स्पेसिफिकली बोला गया है कि अगर आपका एग्रीमेंट 1 अप्रैल 2019 के बाद वाला है एंड अगर आपका रेसिडेंशियल जेडीए है तो वहाँ पर अगर आप आपके जो भी यूनिट्स है बिफोर कंप्लीशन बेचने वाले हो तो आपको टीडीआर के ऊपर GST भरने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा इशू ये हो जाता है कि अगर आपका एग्रीमेंट 17, 18 और 18, 19 में अगर एंटर किया गया है एंड इवन if अगर आपने 5% की स्कीम में ऑप्ट किया है, यानी कि आप आउटपुट पे 5% पे करने वाले हो तो आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलने वाला, और वहाँ पर अगर आपका जेडीए का लाइबिलिटी आ जाता है तो that is going to be a big cost for the real estate player.
बिकॉज़ अगर आप लॉजिकली भी देखेंगे तो यहाँ पर एग्जम्पशन जरूर बनता है। बिकॉज़ एक अप्रैल के आगे अगर किसी का एग्रीमेंट बनता है और वहाँ पर गवर्नमेंट बोल रहा है फोर्सफुली कंपलसरीली आपको पाँच परसेंट में जाना है without input tax credit, that means the intention is clear कि सिर्फ और सिर्फ आपके आउटपुट लेवल पे टैक्स लगाना है। तो सिमिलरली अगर किसी का जेडीए सत्रह अठारह या अठारह उन्नीस में एंटर हो चुका है तो सर्टनली वो पर्सन ने अगर एक अप्रैल उन्नीस के बाद के रेट के लिए अप्लाई किया है, अडॉप्ट किया है, तो उस पर्सन को भी, उस टैक्स पेयर को भी, उस डेवलपर को भी सिमिलर लेवल ऑफ कंसेशन या एग्जम्पशन मिलना चाहिए। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है। तो सर्टनली जो भी रियल एस्टेट प्लेयर्स की जो एसोसिएशन है, जो रियल एस्टेट प्लेयर्स है, उन्होंने ये इशू सर्टनली GST काउंसिल के सामने रखना चाहिए 9 सितंबर के पहले, एट द अर्लीस्ट अगले दो से तीन दिनों में ये रिप्रेजेंटेशन मुझे लगता है GST काउंसिल और रिस्पेक्टिव जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स है उनके पास आपने आइडियली भेज देना चाहिए। एडिशनली आप सबको पता है कि राइट now जो भी जेडीए यानी कि जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट के कंटेक्स्ट में अगर आपका कमर्शियल रियल एस्टेट का प्रोजेक्ट है तो वहाँ पर परचेज साइड पे, प्रोक्योरमेंट साइड पे कोई भी एग्जम्पशन नहीं है। नाउ यहाँ पर एक पैरेलली आप देख सकते हो कि अगर रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी है तो वहाँ एग्जम्पशन है, तो why not commercial के केस में भी जेडीए का एक एग्जम्पशन दिया जाए। बिकॉज प्लीज नोट करिएगा, Real Estate Sector इंडिया में हेवीली टैक्स्ड सेक्टर्स में आता है। बिकॉज अगर आप ग्लोबली देखेंगे, globally look at the country like UAE, जो रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी को जीरो रेटेड करता है, जीरो रेटेड यानी परचेज साइड पे जो भी GST डेवलपर पे करता है उसका, यानी कि वैट जो पे किया जाता है उसका गवर्नमेंट उनको रिफंड देता है डेवलपर्स को, यानी कि रियल एस्टेट सेक्टर को अक्रॉस द वर्ल्ड प्रमोट किया जाता है। एडिशनली आप देखोगे जब से GST आया है 2017 से, आप देखो बहुत जगह आपको ये रियलाइज होगा कि कहीं ना कहीं रियल एस्टेट सेक्टर को अभी सेकंड प्रेफरेंस दिया जाता है इन्वेस्टमेंट के कंटेक्स्ट में, और उसका फंडामेंटल रीजन इनडायरेक्टली GST है। बिकॉज आप देखोगे पहले बारह टका GST एप्लीकेबल होता था, अभी GST पाँच परसेंट एप्लीकेबल होता है रियल एस्टेट अगर आप आ, कोई भी अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी बाय करते हो तो, तो पाँच परसेंट आउटपुट साइड पे है, लेकिन एट द सेम टाइम जो भी डेवलपर कंस्ट्रक्शन कर रहा है उसको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलता है, तो वो सात आठ टका का कॉस्ट हो जाता है। तो पाँच प्लस आठ यानी तेरह टका प्लस सात टका स्टैम्प ड्यूटी, यानी कि जब एज ए इंडियन जब मैं इंडिया में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, जब मुझे लगता है कि मुझे कंट्री पे भरोसा है और मुझे यानी यहाँ पर मुझे परचेस करना है प्रॉपर्टी, तो इफेक्टिवली एक टैक्स पेयर को ट्वेंटी परसेंट टैक्स देना पड़ता है। Why? Because he is trusting his country. जबकि आप देखोगे गोल्ड जिसके ऊपर सिर्फ तीन टका का टैक्स है, सिमिलरली अगर आपने शेयर मार्केट में इन्वेस्ट किया तो उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर इसीलिए आप देखो चार पाँच साल में शेयर मार्केट बहुत बड़ा है, गोल्ड बहुत बड़ा है, बिकॉज काफ़ी सारे लोगों ने जो रियल एस्टेट एक सेफ एवेन्यू समझते थे उसको फिर उन्होंने मूव कर दिया। उन्होंने कहा कि it is better to invest in gold और to invest in other sector और may be share market, because यहाँ पर अगर ट्वेंटी परसेंट टैक्स पे कर रहा है कोई तो certainly it is as good as a penalty. And that the reason friend, मुझे लग रहा है कि अगर 9 सितंबर का मीटिंग है, अगर आप रियल एस्टेट प्लेयर हो, प्लेयर हो, अगर आप रियल एस्टेट प्लेयर्स की अगर आप एसोसिएशन है, तो सर्टनली ये जो भी क्रिटिकल पॉइंट्स है आपने at the earliest in the simplest possible manner तीन से पांच जो क्रिटिकल आपके इशू आपको लग रहे हैं, आपके टाउन के, आपके सिटी के, आपके स्टेट के, जो आपके मेंबर्स के लिए रिलेवेंट है, वो सर्टनली अपने GST काउंसिल के सामने, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर के सामने एट द अर्लीस्ट प्रेजेंट करना चाहिए। फ्रेंड्स, ये छोड़ के भी काफ़ी सारे रियल एस्टेट के इश्यूज है, उसके बारे में सर्टेनली हम डिस्कस करेंगे, but may be next video में, बिकॉज ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। If there is any specific question you have, please feel free to mention that in the comment box. चलिए, थैंक यू, बाय.